दोस्तो उल्लू एक ऐसा जीव है जो हमेशा रात के समय सक्री रहता है क्योंकि ये एक रात्रिचर जीव है और शायद इसलिए दूसरे पक्षियों की तरह लोगों का इस पर ध्यान नहीं जाता ये उल्लू बहुती शान्त होते हैं क्योंकि जब ये उड़ते हैं तो इनके पंकों से बिल्कुल भी आवाज नहीं आती इसके अलावा इनकी आँखे गोल और बहुती तेज होती है जिसके कारण ये अंधेरी रात में भी जमीन पर पड़ी सुई को आसानी से देख लेते हैं इनके कान भी बहुती तेज होते हैं जो शिकार के छोटी से छोटी आवाज को भी सुनने में सक्षम होते हैं इन शिकारी पक्षियों के पास बहुती लंबे तेज और नुकिले पंजे होते हैं जो शिकार को पकड़ने के लिए काफी मददगार साबित होते हैं इसके अलावे इनकी चोंच भी बहुती तेज और घुमावदार होते हैं जो इने शिकार को काट कर खाने के लिए सक्षम ब देखना लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपको बता दू कि इससे पहले मैंने बहुत से जानवरों के जीवन चक्र की वीडियो बनाई हुई है जिस पर आप सभी का बहुत प्यार मिला और आज हम आपके लिए एक और जीवन चक्र के साथ ये वीडियो लेकर आए हैं हमें उम तकी मैंने अपसे कहा कि ये उल्लू एक निशाचर जीव होते हैं और इनका आकार विभिन प्रजाती के आधार पर अलग अलग होता है शोत करताओं के अनुसार एक समाने उल्लू का वजन चार से पांच किलोग्राम के बीच होता है और इनका आकार दो से तीन फीट के करते हैं इसके अलावा ये अपनी गर्दन को 360 डिगरी के एंगल तक घुमा सकते हैं और अगर बात करें इनके भोजन की तो इनके आहर में चुहे, मेंड़क, छिपकली और गिलहरी जैसे जीव शामिल होते हैं तो चलिए अब हम इनके जीवन चकर के बारे में बात करते हैं तो दोस्तो इस प्रक्रिया में सबसे पहले नर और मादा का मिलन होता है जैसा कि आप देख सकते हैं और इनका ये मिलन कुछ मिन्टों से लेकर घंटों तक चल सकता है तो जैसे ही इनके मिलन की प्रक्रिया पूरी हो जाती है उसके कुछ दिनों बाद ही मादा अंडे देने की अवस्ता में आ जाती है आपको बता दू कि मादा के गरभावस्ता का समय कुछ हफ्तों का होता है और इस दौरान ये अपने अंडे देने के लिए एक सुरक्षिद स्थान की तलाश करती है आपको जानकर हैरानी होगी कि ये उल्लू अपने अंडे देने के लिए दूसरे पक्षियों की तरह अपना खुद का घोसला नहीं बनाते बलकि ये दूसरे पक्षियों दोरा बनाये गए घोसले या छोड़े हुए घोसले पर कफजा कर लेते हैं इसके अलावा ये खोकले पेड़ के छेदों में भी अपना घर बना लेते हैं तो जैसे ही इने इस तरह की जगें मिल जाती है और इनके गर्भावस्था का समय पूरा हो जाता है उसके बाद ये अंडे देना शुरू करते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं कि किस तरह ये अपन अंडे दे देते हैं जो विबिन प्रजाती के आधार पर कम या ज्यादा हो सकता है तो जैसे ही ये अपने सारे अंडे दे देती है उसके बाद ये अंडो को सेना शुरू करती है और नर उल्लू खाना लाने का काम करता है आपको बता दूं कि मादा उल्लू अंडो को सेने क काम लगभग 30 दिनों तक करते हैं जो विबिन प्रजाती के आधार पर कम यह जादा हो सकता है तो जैसे ही 30 दिनों का समय पूरा हो जाता है उसके बाद अंडों से बच्चे निकलने शुरू होते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं कि किस तरह यह बच्चे निकल रहे हैं यह नवजाद बच्चे गुलाबी तुचा और सफेद पंकों के साथ पैदा होते हैं चाहे यह किसी भी प्रजाती के हो और जैसे ही ये सारे बच्चे बाहर आ जाते हैं तो उसके बाद मादा उल्लू इनका खास ध्यान रखती है क्योंकि ये बच्चे भोजन और सुरक्षा के लिए पूरी तरह से अपनी मापर निर्भर होते हैं और जब ये पैदा होते हैं तो ये अंधे होते हैं और अपने जीवन के शुरुआती एक महिने तक इनकी आखों की रोशनी भी नहीं आती इसके अलावा मादा उल्लू अपने बच्चों को गर्म रखने के लिए अपने पंकों का इस्तमाल करते हैं अब जब मादा उल्लू अपने बच्चों का ध्यान रखने में व्यस्त रहती है तो नर उल्लू अभी भी इन सब के लिए खाना लाने का काम करता है इनके आहार में छोटे स्तंधारी, सरी स्रिप और किरे मकोडे शामिल होते हैं तो जैसे ही बच्चे 40 दिनों के हो जाते हैं उसके बाद ये उड़ने में सक्षम हो जाते हैं लेकिन शुरूआती दोर पर ये अपने गोंसलों से ज्यादा दूर नहीं उड़ते क्योंकि अभी भी अपने माता पिता पर निर्भर होते हैं और जैसे जैसे ये बढ़ते समय के साथ अपनी उड़ान में मजबूत होते जाते हैं वैसे वैसे ये अपने माता पिता के साथ अपने शिकार की तलाश करना और शिकार करना शुरू करते हैं तो जैसे ही ये बच्चे दो महीनों के हो जाते हैं तो ये यूवा अवस्था में पहुंच जाते हैं जिसके बाद अधिकांश प्रजातियां अपने घोंसलों से उड़ जाती है लेकिन कुछ प्रजातियां होती है जो अभी भी अपने पहले वर्ष के अंतर तक अपनी मा के साथ बने रहते हैं तुकि जब ये एक बार बड़े और बुड़े हो जाते हैं तो इनके जीवत रहने की संभावना बढ़ जाती है तो जैसे ही ये 6-7 महिनों के हो जाते हैं तो ये किशोरा अवस्ता में पहुंच जाते हैं जिसके बाद ये अपना विक्षित फंक प्राप्त कर लेते हैं जिसके बाद ये वैस्क उल्लू की तरह दिखाई देते हैं लेकिन ये अभी भी लंबाई और आकार में वैस्क उल्लू के बराबर नहीं होते और शायद इसी लिए कुछ प्रजातियां होती है जो अभी भी अपने माता-पिता के साथ रहना पसंद करती है तो जैसे ही ये 9 से 12 महिनों के हो जाते हैं तो ये पूरी तरह से वैस्क हो जाते हैं जिसके बाद ये पूरी तरह से यौन रूप से परिपक्व हो जाते हैं जिसके बाद अधिकांश प्रजातियां अपने गोंसलों से बाहर निकल कर अपनी अपनी रहा पर आगे बढ़ जाते हैं और फिर ये अपने सांथी की तलाश कर मिलन प्रक्रिया में भाग लेते हैं और एक बार फिर ये जीवन चक्र शुरू हो जाता है आपको जानकर हरानी होगी कि ये उल्लू पक्षियों के उन प्रजातियों में से है जो जातर अपना पूरा जीवन सिर्फ एक ही सांथी के साथ बिता देते हैं और अगर बात करें इनके जीवन काल की तो इन उल्लू का जीवन काल 4-8 वर्षों का होता है जो विभिन प्रजाती के आधार पर कम या ज्यादा हो सकता है और अगर ये उल्लू किसी कैद में है तो इनका जीवन काल 15 वर्षों का भी हो सकता है जो विभिन प्रजाती के आधार पर कम या ज्यादा हो सकता है तो दोस्तों उमीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो अच्छे लगी तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस तरह की वीडियो देखने के लिए स्क्रीन पर आ रहे ही वीडियो या फिर डिस्क्रिप्शन में देगे लिंक को चेक कीजिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए, बाई